हर काशी वाशी के सामने एक सवाल उठा रहा हूँ आखिर वो कौन सी मानसिक्ता है जिसके चलते पहले काशी को भी काश से बंचित रखा गया मैं देश के एक लाग ऐसे नवजवानों को राजनीती में लाऊंगा जिनके परिवार का राजनीती से कोई लेना देना नहीं है ये बानत की राजनीती की दिशा बदलने वाला भ्यान है ये प्रस्टाचार और परिवारवादी मानसिक्ता को मिटाने का भ्यान है मैं हर काशी वाशी के सामने एक सवाल उठा रहा हूँ आकिर वो कौन सी मानसिक्ता है जिसके चलते पहले काशी को विकास से बंचित रखा गया दस साल पहले कि सित्य याद करिये बनारस को विकास के लिए तरसाया जाता था जिन लोगों ने यूपी में लंबे समय तक सरकारे चलाई जो लोग दिल्ली में दसकों तक सरकार में बैटे रहे उन्होंने कभी बनारस की परवाद क्यों नहीं की इसका जबाब है परिवारवाद और तुष्टी करण की राजनीती कॉंग्रेस हो या समाजवारी पार्टी ऐसे दलों के लिए बनारस का विकास ना पहला प्रास्पिक्ता में था ना बविश में कभी होगा इन दलों ने विकास में भी बेदवाव किया जबके हमारी सरकार सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चलती है हमारी सरकार किसी योजना पर बेदवाव नहीं करती हम जो कहते हैं वो डंके की चोट पर करके दिखाते हैं कि आयोध्या में भव्य राप मंदिर बनेगा आज आयोध्या में हर रोज लाखों लोग राम लाला के दर्शन करने जा रहे हैं महिलाओं को विदान सबाव और विलोग सबाव में आरक्षन की बाद भी बिलर्शों से लटकी रही थी यह इत्याजिक काम भी हमारी सरकार ने पूरा किया है तीन तलाकी कूरिटी से कितने परिवाल पिडित थे मुस्लिम बेटियों को इससे मुक्ति दिलाने का काम हमारी सरकार ने किया ये भाज़पा सरकार ही है जिसने OBC IO को समय अधानिक दर्जा दिया ये भाज़पा सरकार है NDA सरकार ही है जिसने बिना किसी का हक्षि ने गरीबों को 10% तारक्षन दिया साथ्यों हमने अपना काम किया नेक नियत से नित्यां लागों की इमान लारी से देश के हर परिवार का जीवन बदलने का प्रयास किया इसलिए देश भी हमें लगातार आसिरवाध दे है अभी हर्याना में हमने देखा है कि कैसे वहां तीसरी बार लगातार बाज़पा की सरकार बनी है जबू कस्पीर में भी बाज़पा को रिकोर्ड वोट मिले हैं साथ युआज भारत के सामने परिवारवादी राजनीती का भी बहुत बड़ा खत्रा है यह परिवारवादी सब से जाजा नुक्सान देश के वहाओं को करते हैं यकभी भी युवाओं को मौका है में विश्वात नहीं करते हैं इसलिए मैंने लावान कि मैं देश के एक लाग ऐसे नवजवानों को राजनीती में लाऊंगा जिनके परिवार का राजनीती से कोई लेना देना नहीं है ये बानत की राजनीती की दीशा बदलने वाला भ्यान है ये प्रस्टाचार और परिवारवादी मानसिक्ता को मिटाने का भ्यान है ये काशी के उत्तरप्रदेश के नव जवानों से भी कहूंगा कि अब खुले मंचे नई राजनिती की धूरी बने काशी का सामसद होने के नाते मेहा के नव जवानों को जादा से जादा आगे लाने के लिए प्रतिबद्ध हूं साथ यो काशी का मंच एक बार फिर पूरे देश के नए विकास पतिमानों का आरम स्थल बना है काशी एक बार फिर रास्त को नई जती देने का साक्षी बनी है